नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे पापड़ कोन चाट। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बड़ी आसानी से बन भी जाता है। तो लॉकडाउन में ज़्यादा कुछ मिलने से तो रहा तो क्यों ना हम जो कुछ घर में है उससे ही कुछ ना कुछ तो नया बना ही लिया करें। तो चलिए बनाना शुरू करते हुए देख लेते हैं इसमें सामग्री कौन कौन सी लगेगी और ये कैसे बनेगा। तो देखिए हमने उबले हुए आलू ले लिए जिसको छील के काट लिया है और ये हमने कच्चा आम थोड़ा सा ले लिया है, टमाटर है, प्याज है, हरी मिर्च है, धनिया है, इन सबको हमने अच्छे से साफ़ करके काट लिया और ये पापड़ ले लिया हमने जिसको हमने बीच से दो हिस्से कर लिए हैं। पापड़ हमारे बड़े थे और बड़े हों या छोटे उसको अलग करना ही पड़ेगा तभी कौन बन पाएगा। और नमक ले लिया है, जीरा है, काली मिर्च है, लाल मिर्च है, थोड़ा सा हमने आलू का भुजिया लिया है और मूंगफली भून के हमने इसका छिलका उतार लिया है और थोड़ा सा हमने काला नमक लिया है। तो सबसे पहले हम तावा गरम करेंगे और पापड़ को हम इस पर भून के और इसका हम कोन बनाएँगे। तो इस तरह से पापड़ को थोड़ा सा दबाते हुए आप अच्छे से इसको भून लें और इसका कोन बना लें। और अगर आप तेल में भून के बनाएँगे तो ये उतना अच्छे से बन नहीं पाएगा क्योंकि तेल से जब ये निकलेगा तो इतना गर्म होता है कि इसको मोड़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह से हम पापड़ का कोन बना लेंगे। ये देखिए हमने बता दिया आपको। और जब ये गर्म रहेगा और हम इसको मोड़ लेंगे तो फिर ये इसी तरह से सेट हो जाएगा, फिर वो खुलेगा नहीं। और आप इस तरह से मोड़ के उसको और किसी ग्लास वगैरह में रख लीजिए तो इस तरह से ये सही रहेगा। तो इसी तरह से हम सारे कोन पहले बना के रख लेंगे, उसके बाद हम उसके मसाले बनाएँगे। तो देखिए मैं एक बार और बता देती हूँ, ये देखिए कितना अच्छा कोन बन रहा है। तो सारे कोन हमने देखिए बना के रख लिया है और अब हम मसाला बनाएँगे। तो मसाला बनाने के लिए हमने ये प्याज, धनिया, टमाटर, आम सबको एक साथ मिक्स कर दिया है। और हाँ, एक बात और बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास तीखी और खट्टी मीठी चटनी हो तो आप उसको भी डाल सकते हैं। मेरे पास नहीं था और इस समय धनिया भी नहीं था ज़्यादा, थोड़ा ही था, तो हमने बस इस तरह से बना लिया। तो अगर आपके पास हरी और लाल चटनी है खट्टी मीठी तो आप उसको मिक्स कर दें। तो सारी सामग्री को हम इसी में मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसको भरेंगे कोन में।
तो ये देखिए हमने सब मिक्स कर दिया है और हमने इसमें कच्चा आम डाला है। तो कच्चा आम भी जब मुँह में आता है खट्टा खट्टा तो अच्छा लगता है। तो हमारा इस तरह से ये सही हो गया है और अगर ना हो तो नींबू का रस भी आप डाल सकते हैं। तो अब हम इसमें कोन में इस तरह से भर देंगे और उसको इस हम कप में इस तरह से रखते जाएँगे। उसके बाद हम एक बाउल में एक साथ सबको सर्व करेंगे। तो इसी तरह से हम सारे कोन भर लेंगे और उसके बाद शाम की चाय के साथ ये बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा खाने में। तो हमने शाम की चाय के साथ इसको बनाया था। तो इसी तरह से आप सारे भर के रख लीजिए। ये देखिए हमने सारे बना के रख लिए हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी और अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि अगर आपको कैसा लगा। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, टाटा, बाय बाय।